यहाँ पर देख लेते हैं कि कैसे चेक किया जाता है। मैं यहाँ पर डॉक्टर मोरपेन की ग्लूकोवन मशीन को इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप कोई सी भी कर सकते हैं, बट ये काफ़ी विश्वसनीय है और अच्छा रिजल्ट देती है, तो मैं इसे इस्तेमाल करता हूँ अपने क्लिनिक पर। ये मशीन है जिसमें हम चेक करते हैं नंबर्स को। थोड़ी यहाँ पर साफ़ नहीं है, मैं अभी साफ़ करके दिखाऊंगा। जब मैं इसमें रीडिंग लूँगा तो मैं इसे साफ़ कर दूँ अच्छे से। अभी मैं ये दिखा रहा हूँ, मशीन है ये, इसमें रीडिंग आती है हमारी। और यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन होता है ये, इसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसमें जो होता है, इस बॉक्स में जो होता है, इसमें स्ट्रिप होती हैं जो हम मशीन में डालते हैं और रीडिंग लेते हैं। इसी स्ट्रिप के द्वारा हम रीडिंग लेते हैं। यहाँ पर हम ब्लड कलेक्ट करते हैं और उस पर ही रीडिंग लेते हैं। यहाँ पर आप एरो का निशान देख सकते हैं, ये वाला, इधर की तरफ से हम मशीन में इसे एंटर कराते हैं। तो इसे भी निकाल लेते हैं। और ये होता है पिनअप करने के लिए, इसमें एक छोटी सी नीडल होती है, आपको उंगली पर इसे रख कर प्रेस करना होता है इस बटन को, तो थोड़ा सा ब्लड निकलता है बूंद के रूप में और उसे हम कलेक्ट कर लेते हैं अपनी उस स्ट्रिप पर। अभी मैं उसको आपको करके दिखाऊंगा ये सारी चीज़ें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कॉटन से स्प्रिट लगाकर इसे थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे यहाँ पर, क्योंकि उंगली पर हो सकता है कुछ बैक्टीरियाज हों, तो उस चीज़ से बचने के लिए हम इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे कॉटन की मदद से, स्प्रिट की सहायता से। और यहाँ पर देखिए, ये जो फिंगर का ऊपर का जो हिस्सा है, यहाँ पर टिप बोलते हैं जिसे, इस पर यहाँ पे से अच्छे से इसे रब करेंगे, अच्छे से इसे साफ़ करेंगे। किसी भी तरह की कोई इसमें गंदगी नहीं होनी चाहिए। और अब प्रोसीजर की तरफ बढ़ते हैं। इसे हम पिनअप करने के लिए इस्तेमाल में लेंगे। और यहाँ पर जो स्ट्रिप है हमारी, हम इसे मशीन में एंटर कराएंगे। यहाँ देखिए, यहाँ पर बीप बोलेगी जब हम इसे एंटर कराएंगे और एक बूंद का निशान आएगा, यानी कि वो कह, कह रही है कि इसे ब्लड का एक बूंद चाहिए, ड्रॉप चाहिए। तो यहाँ पर हमने पिनअप कर दिया है और ये देखिए थोड़ा सा ब्लड बाहर निकल आया है। और इसे हम जो स्ट्रिप है इसके दूसरे सिरे पर लगाएंगे। एक सिरा हमने एंटर करा दिया है और दूसरे सिरे पर हमने इसे कलेक्ट कर लिया है ब्लड को। यहाँ पर रीडिंग देखिए, सेकंड चल रही है उल्टी, और ये देखिए 99, जो कि एक नॉर्मल रेंज है। और आपको पता ही है दोस्तों, 99 एक नॉर्मल रेंज है, चाहे खाना खा के चाहे खाली पेट। शुगर फास्टिंग की बात करें तो 70 से 100 और पोस्ट प्रेंडियल की बात करें तो 110 से 140 नॉर्मल रेंज होती है इसमें। अब इसे कॉटन की सहायता से अच्छे से दबा लेंगे जहाँ से हमने पिनअप किया था। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, बड़ा ही ईजी प्रोसीजर है, कोई ज़्यादा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। आप इसे ईजीली अपने घर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घर पर भी आप इसे लाकर चेक कर सकते हैं। यहाँ से हम रीडिंग देख सकते हैं, पिछली जो प्रीवियस रीडिंग है वो भी हम इसमें चेक कर सकते हैं। तो बड़ा ही ईजी मेथड है।